Hi, this is Inderjeet, welcome you to the last review. Finally Deol's third generation has stepped into the Bollywood और Karan Deol की Pal Pal Dil ke Paas रिलीज हो चुकी है। फिल्म बहुत बेसिक है, बहुत एवरेज है फिल्म, मतलब बिलो एवरेज भी कहा जा सकता है फिल्म को। एक साल ट्रेडिशन है जो कि मुझे लगता है कि बहुत गलत है, चाहे फिल्मी बैकग्राउंड से हो चाहे नॉन फिल्मी बैकग्राउंड से हो, लेकिन अगर बॉलीवुड में आपको एंट्री करनी है तो उसके लिए रोमांटिक फिल्म ही चाहिए। भाई तुम सनी देओल के लौंडे हो, और सनी देओल को भी सोचना चाहिए था कि मेरा बेटा है यार, इसको एक्शन फिल्म से शुरुआत करवा दे, क्योंकि मैं श्योरिटी से कह सकता हूँ कि सनी देओल भी जब डायरेक्ट कर रहे होंगे Karan Deol को, उन्हें लग रहा होगा कि एक्शन सीक्वेंसेस के अंदर, एक्शन सीन्स के अंदर Karan Deol is more impacting than emotional and romantic scenes. और इसे देखने में आपको क्लियर पता लग जाएगा, इमोशनल सीन्स, रोमांटिक सीन, जो एक एक बंदा लौंडा जो वहां बैठा होगा ना हॉल में, वो ये देख के कह सकता है कि इससे बड़ी एक्टिंग भाई मैं कर दूंगा। और क्लियर लिटरली मुझे लग रहा था कि यार ये मैं बढ़िया कर सकता था इनसे। हाँ, एक्शन सीक्वेंसेस के अंदर ही लीव सम मार्क, बहुत बढ़िया काम है उनका एक्शन सीक्वेंसेस के अंदर, और कुछ कैमरा जिस तरह से उनको दिखाया गया कैमरे में कवर किया गया है। लेकिन डेब्यूटेंट आजकल बहुत ज्यादा एडवांस होते हैं यार, वैसा कुछ लगा नहीं। Even Sahher Bambba leaves a mark, वो बहुत बढ़िया काम किया उन्होंने, मतलब बहुत जगह वो लगी नहीं है कि एक फेस कट है हीरोइन वाला, बट ऐसा बिल्कुल नहीं है कि उनके अंदर एक्टिंग नहीं है, एक्टिंग है उनके अंदर यार, मजा आता है देख के, लगता नहीं है कि कोई डेब्यूटेंट है पर्दे के ऊपर सामने। तो देखो स्टोरी के बारे में ज्यादा कॉम्प्लिकेसी हो जाएगी करनी, क्योंकि जिन चीजों पे फोकस करना चाहिए था वहां तो किया नहीं, जिन पे फोकस नहीं करना था वहां कर दिया। एक पूरा सेकंड हाफ है वो सीक्वेंस है जिसमें पॉलिटिकल सीक्वेंस दिखा रखा है, मतलब वो इतना लंबा खींच दिया और उसको जो एक मैटर दिखा रखा है फिल्म के अंदर उसको इतना हाइप दे दी, उसे खत्म ही नहीं किया एंड में, जस्ट सॉरी और खत्म। और सॉरी भी वो नहीं बोल रहा जो विलेन है, उसकी माँ सॉरी आके बोल देती है और काम खत्म। तो यार ये चीजें कुछ अच्छी नहीं, एकदम से खत्म कर दी फिल्म। मतलब एक तो इतनी लंबी लग रही है कि साली कब खत्म होने वाली है, क्या चल रहा है क्या नहीं चलेगा और होगा क्या एंड में, और वो एंड दिखाया ही नहीं जिसकी आप वेट कर रहे हो। इसके अलावा अगर हम प्लस पॉइंट की बात करें तो ये है कि फर्स्ट हाफ पूरा लेह लद्दाख मनाली हिमाचल कवर किया गया है, तो ऑब्वियसली सीनिक ब्यूटी कमाल, मजा आ जाएगा। लेकिन रोमांटिक जो पोर्शन है, जो पार्ट है, ऐसा नहीं है कि इससे पहले आपने देखा नहीं, वैसे रोमांटिक है तो नया भी क्या करेंगे, लेकिन जब कोई डेब्यूटेंट कुछ फिल्म लेके आता है अपनी नई, तो उम्मीदें होती हैं कि कुछ नई लव स्टोरी होगी, तो वैसा कुछ है नहीं, मतलब इमोशंस निकल के नहीं आते। पूरी फिल्म के अंदर जो सबसे बेस्ट पार्ट है रोमांस का, अगर मैं बात करूं, जहां पे आपको समा बांध दिया जाता है, वो है जब टाइटल ट्रैक Pal Pal Dil ke Paas शुरू हो रहा था। सेकंड हाफ में वो शुरुआत में ही आ जाता है पंद्रह बीस मिनट में, वो जब शुरू होता है और खत्म आने तक मतलब कमाल का समा बांधता है। और सबसे बड़ी बात यह है कि फिल्म में यही है एक रोमांटिक पल जो मुझे लगा, इसके अलावा सब जबरदस्ती लग रहा था, पता नहीं क्यों। तो ओवरऑल मेरे को, मैंने आपको बता दिया फिल्म मुझे कैसी लगी, तो ऐसी ही है फिल्म, देखने लायक नहीं है। मतलब सनी देओल की डायरेक्शन भी कुछ खास नहीं है और उनके बेटे की एक्टिंग भी कुछ खास नहीं है। मतलब मुझे ऐसा लगता है कि सनी देओल को ही डायरेक्ट करना पड़ेगा नेक्स्ट टाइम भी, इन्हें बहुत मुश्किल है काम मिलना, चाहे वो सनी देओल की झलक है उनके अंदर, बट यार सनी देओल नहीं है। कहीं ना कहीं आपको लगेगा कि बात बन नहीं रही यार, बहुत बहुत बेसिक और मतलब बंदा जान के एक्टिंग कर रहा है, मतलब मजा नहीं आ रहा, नेचुरल नहीं लग रहे थे कहीं से भी। Sahher Bambba बहुत बढ़िया लगी है। और इसके अलावा अगर हम, मुझे नाम नहीं पता, एक्टर्स काफी नए हैं इसके अंदर, जो विलेन है वीरेन नारंग का कैरेक्टर है फिल्म के अंदर, उनकी एक्टिंग सीरियसली मुझे बहुत बढ़िया लगी। और उससे भी ज्यादा एक्टिंग उनकी माँ का रोल जिसने प्ले किया, that is Ratna Narayan in the film, उनका कैरेक्टर, उनकी जो एक्टिंग है मुझे काफ़ी बढ़िया लगी फिल्म के अंदर। म्यूजिक फिल्म का बहुत बढ़िया है, फिल्म के गाने भी ठीक ठाक चल रहे हैं, तो जब ये Pal Pal Dil ke Paas गाना आता है तो आपको बहुत बढ़िया लगता है और मुझे भी अच्छा लगा था। इसके अलावा फिल्म के अंदर बीप बहुत ज़्यादा है यार, एक तो ना मतलब ऐसा कुछ है भी नहीं कि गालियां दे रहे हैं, बासठ में भी बीप कर रखी है पूरी फिल्म में, मतलब ये लगा लो कि टेन परसेंट तो बीप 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 में समय निकल जाता है, जो मुझे लगा कि फालतू दिखा रखा है यार। तो ज़बरदस्ती मतलब रोमांस था तो एक रोमांटिक फिल्म बनानी थी, डेब्यूटेंट थे दोनों, तो उसको एक निखारने के लिए फिल्म में मेलोड्रामा भी था, फिल्म में धमाका भी था, एक्शन भी था, सब कुछ था फिल्म के अंदर, लेकिन सब कुछ थोड़ा थोड़ा, इतना कुछ ज़्यादा नहीं है। तो मुझे ओवरऑल लगा कि थिएटर में जाकर पैसे वेस्ट करने नहीं चाहिए आपको। जब भी टीवी पर आएगी आप फिल्म देख सकते हो, लेकिन अगर आप सनी देओल के फैन हैं या Karan Deol के फैन हैं, आप देओल फैमिली के फैन हैं, तो आप तो कौन रोक सकता है फिर आपको, जाइए और फिल्म देख के आइए। तो ये थे हमारे Karan Deol and Sahher Bambba starrer Pal Pal Dil ke Paas के रिव्यूज। मिलते हैं अगले किसी वीडियो के साथ, टीजर, ट्रेलर, रिएक्शन या मूवी रिव्यू के साथ। और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो then give it a thumbs up, like it, share it and subscribe our channel, please please, I badly need that. मिलते हैं अगली वीडियो में, bye bye, thank you for watching.